हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी। स्वागत है आपका ShivaniKiRasoi में। दोस्तों, आज मैं आप लोग से शेयर करने जा रही हूँ रोटी का बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा नाश्ता। ये खाने में बेहद टेस्टी लगता है। आप लोग इसको रात की बची हुई रोटी या फिर पराठे के साथ बना सकते हैं। तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके Bell icon को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए बाउल में हम डालेंगे एक कटोरी चावल का आटा, एक तिहाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच डाल देंगे काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाल देंगे Chaat masala. तो Chaat masala की जगह पे आप नींबू का रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, क्योंकि Chaat masala में भी नमक होता है, इसलिए हम कम ही डाले हैं। और एक चम्मच घिसा हुआ अदरक लहसुन और आधा चम्मच जीरा डाल के सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार करेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार करना है। ये देखिए, अभी बहुत ज़्यादा गाढ़ा था, तो ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही पतला होना चाहिए, मीडियम घोल होना चाहिए। ये देखिए, इस तरीके का हम आपको चम्मच से दिखाते हैं किस तरीके का घोल होना चाहिए। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके का इस नाश्ते का घोल होना चाहिए। तो चलिए, घोल तो है तैयार, तो इसको हम साइड में रखते हैं। और अब हम आलू का मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए पाँच मीडियम साइज़ का उबला हुआ आलू ले लिए थे, उसको मैश कर लिए हैं और उसमें हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, एक चम्मच अदरक लहसुन घिसा हुआ, एक हरी मिर्च, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच Chaat masala, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो सभी चीज़ों को डालने के बाद हाथों से हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके और आलू का मसाला रेडी कर लेंगे। ये आलू का मसाला खाने में बहुत ही चटपटा लगता है। तो ये देखिए दोस्तों, आलू का मसाला रेडी है, तो इसको हम साइड में रखते हैं। और यहाँ पे हम दो सुबह की बची हुई रोटी ले लिए, तो हम इस नाश्ते को शाम में बना रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप बची हुई रोटी ही लें, आप फ्रेश रोटी भी बना के इस नाश्ते को बना सकते हैं, या फिर अगर आपके पास पराठा हो तो उससे भी आप इस नाश्ते को आसानी से बना सकते हैं। अब हम इन आलू के मसालों को रोटी के ऊपर अच्छे से फैला देंगे। ये देखिए, एकदम मोटी लेयर नहीं फैलानी है, थोड़ा-थोड़ा करके आलू का मसाला लेंगे और चारों तरफ से अच्छे से इस रोटी पे आलू के मसाले को फैला देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, रोटी के ऊपर हम आलू के मसाला को अच्छे से फैला के और लगा दिए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इस रोटी को कट कर लेंगे। तो इस रोटी को हम चार पीसेस में कट कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरीके से बहुत ही आसानी से ये चाकू की मदद से कट हो जाएगा। तो एक बार कट कर लिए, अब हम इन पीसेस को एक बार और कट कर लेते हैं। तो ये चार पीसेस में कट हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, रोटी को हम कट कर लिए हैं। तो इसी तरीके से एक और रोटी पे हम आलू का मसाला लगा के कट कर लेते हैं। उसके बाद हम आप लोग को दिखाते हैं।
तो दोनों रोटियों पे हम आलू का मसाला लगा के इसको अच्छे से हम कट कर लिए हैं। तो चलिए अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो उसके लिए कढ़ाई में हम तेल को पहले ही से गर्म होने के लिए डाल दिए थे। अब हम इस चावल के आटे के घोल में इस रोटी को डीप करेंगे अच्छे से, दोनों तरफ से अच्छे से डीप करके और इस गर्मा गर्म तेल में डाल देना है। गैस के फ्लेम को मीडियम रखना है। तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद ही इसमें रोटियों को डालें और इसको फ्राई करें। तो यहाँ पे हम एक रोटी के टुकड़े को डाल दिए हैं और इसको हम साइड करके दूसरा भी अच्छे से डिप करके चावल के घोल में, चावल के आटे के घोल में और इसमें डाल देंगे और इसको हम दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई करेंगे। तो एक तरफ से ये थोड़ा सा फ्राई हो चुका है तो इसको हम पलट देते हैं और आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी अच्छा इसमें कलर आया है दूसरे तरफ से। और ये जो नाश्ता है वो एक तरफ से क्रिस्पी बनता है और एक तरफ से सॉफ्ट बनता है, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दोनों नाश्ते को हम पलट देते हैं और उसका दोनों तरफ से हम इसको क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा कलर चेंज होने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना फ्राई करें। तो ये देखिए दोस्तों, ये नाश्ता जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुका है। दोनों तरफ से हम आपको पलट के दिखाते हैं और आप देख सकते हैं दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई भी हुआ है और कलर भी चेंज हो चुका है। और इस नाश्ते को बनाने में आपको ज़्यादा तेल का भी इस्तेमाल नहीं होता है, बहुत ही कम तेल में ये नाश्ता बन जाता है। तो हम इसको पलट दिए हैं, आप, आपको हम नज़दीक से दिखाते हैं इस नाश्ते को। तो इसको हम प्लेट में एक निकाल लेते हैं साइड से करके, ताकि इसमें एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो निकल जाए। और आप देख सकते हैं दोस्तों ये नाश्ता कितना ज़्यादा अच्छा बना है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा। तो अब हम बचे हुए नाश्ते को भी इसी तरीके से चावल के आटे के घोल में डीप करके और फ्राई कर लेंगे दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होने तक, और उसके बाद हम आप लोग को दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, रोटी का बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता बन के है तैयार। तो आपने देखा इसको बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में इतना टेस्टी लगता है कि आप लोग एक बार बनाएंगे तो बार-बार बना के खाएंगे। और आप लोग इसको बची हुई रोटी या फिर पराठे के साथ बना सकते हैं या फिर ताज़ी रोटी से भी इसको बना सकते हैं। तो आप लोग इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।